Hello friends and welcome to my channel. आज हम बनाएंगे एकदम यूनिक अचार और ये है गाजर, मूली और गोभी का अचार। ये अचार एकदम instant है, आप हाथों हाथ इसको बना सकते हो और हाथों हाथ इसको सर्व कर सकते हो। पराठों के साथ एकदम परफेक्ट टेस्टी लगते हैं। तो ये रेसिपी आप अपने घर में जरूर ट्राई कीजिएगा। सो चलिए बनाते हैं गाजर मूली गोभी का instant achar.
अचार बनाने के लिए यहाँ पे मैंने लिए हैं दो कैरेट्स को यहाँ पे मैंने स्लाइस कर लिया है, दो यहाँ पे मैंने मूली को भी स्लाइस कर लिया है, लंबे लंबे मैंने काटा है, और एक यहाँ पे हमने ली है कॉलीफ्लावर। सबसे पहले हम एक पतीली में तीन कप पानी के लेंगे और पानी में एक अच्छा उबाल आने तक इसको गैस में रख देते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा पानी अच्छे से बॉईल हो चुका है। तो अब हम इसमें हमारी सारी वेजिटेबल्स डाल देते हैं। सबसे पहले मैंने इसमें डाली है मूली, फिर हम डाल देंगे कैरेट्स और लास्ट में हम डाल देंगे कॉलीफ्लावर। ये सब डालने के बाद करीबन दो से तीन मिनट के लिए हम इसको ब्लांच कर लेंगे। जब तक ये हाफ कुक नहीं हो जाती तब तक हम इसको इसी में रहने देंगे और गैस को हम बंद कर देंगे। जैसे ही पानी में एक बॉयल आ जाएगा उसके बाद सारी वेजिटेबल्स डालने के बाद हम गैस को एकदम बंद कर देंगे और करीबन 10 से 15 मिनट के लिए हम इसको क्लोज़ करके रख लेंगे। 10 से 15 मिनट के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे मेरी सारी वेजीज हाफ कुक हो चुकी है। तो अब हम इसको एक या तो शेड में बाहर निकाल लेंगे या इसको सनलाइट में रखेंगे या फ़ैन में रख लेंगे और इसको अच्छी तरीके से सुखा लेंगे। सब्ज़ी में बिल्कुल भी पानी नहीं होना चाहिए। जब तक हमारी सब्ज़ी सूख रही है तब तक हम जल्दी से इसके लिए मसाला बना लेते हैं। तो मसाले के लिए यहाँ पे मैंने ग्राइंडिंग स्टोन लिया है। इसमें मैं डालूँगी एक चम्मच मस्टर्ड सीड मीन्स राई, आधा चम्मच यहाँ पे डालूंगी अजवाइन। अजवाइन डालने से बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। एक चम्मच हम इसमें डालेंगे ज़ीरा, क्यूमिन सीड, और ये सारे मसाले डालने के बाद हम इसको अच्छी तरीके से ग्राइंड कर लेते हैं। तो यहाँ पे मेरे पास सिलबट्टा था इसलिए मैं सिलबट्टे का यूज़ कर रही हूँ। इससे अचार का जो टेस्ट होगा बहुत ही अच्छा आएगा। अगर आपके पास सिलबट्टा ना हो तो आप मिक्सी जार में भी इन मसालों को अच्छे से ग्राइंड कर सकते हैं। तो करीबन 10 से 15 मिनट बाद हमारे मसाले बनकर तैयार हो जाएंगे।
इस प्रोसेस में थोड़ा सा टाइम ज़रूर लगेगा। यहाँ पे हमारा मसाला अच्छी तरीके से बन चुका है, आप देख सकते हैं। बिल्कुल इसी तरह का मसाला हमको बनाना है। मसाला थोड़ा सा दरदरा रहना चाहिए, बिल्कुल इसी तरह। तो मसाले को यहाँ पे मैं एक बोल में निकाल लेती हूँ। अब हम पैन ले लेते हैं, गैस की फ्लेम को मैं जला देती हूँ। अब मैं इसमें डालूँगी आधा कप सरसों के तेल का, जिसे हम मस्टर्ड ऑयल भी कहते हैं। तेल को हम अच्छी तरीके से पहले गरम कर लेंगे। जब तक तेल अच्छी तरीके से गर्म नहीं हो जाएगा तब तक हम उसको उसी तरह रहने देंगे। और एक बार ही तेल गर्म हो जाएगा उसके बाद हम उसको रूम टेम्परेचर में आने देंगे। तो अब हम इसको हीटअप होने देते हैं। तो यहाँ पे हमारा तेल आप देख सकते हैं कितना अच्छा गर्म हो चुका है। तो अब गैस की फ्लेम बंद कर देते हैं और इसको रूम टेम्परेचर पे आने देते हैं। जब तक ये ठंडा ना हो जाता तब तक। हमारी सारी वेजिटेबल्स एकदम ड्राई हो चुकी है, इसमें बिल्कुल भी मॉइस्चर नहीं है। तो अब मैंने इसमें डाल दिया है हमारा तेल जो एकदम ठंडा हो चुका था। और अब हम इसमें डालेंगे दो बड़े चम्मच हमारे मसाले के, जो अभी मैंने प्रिपेयर किए थे। दो बड़े चम्मच डालेंगे हम इसमें। एक बड़ा चम्मच हम इसमें डालेंगे लाल मिर्च पाउडर का, ये तीखी लाल मिर्च है। नमक स्वाद के अनुसार, स्लाइस ग्रीन चिली हम इसमें डालेंगे। एक छोटी चम्मच मैं इसमें डालूंगी हल्दी पाउडर का और आधा छोटा चम्मच हम इसमें डालेंगे हींग का। ये सारे मसाले डालने के बाद हम इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेते हैं। आप चाहे तो आप इसे स्पून से भी मिक्स कर सकते हैं, पर मैं अपने हाथों से मिक्स कर रही हूँ। हाथों को हम पहले अच्छे से वॉश कर लेंगे, उसके बाद जब हमारे हाथ अच्छे से सूख जाएंगे तभी हम अपने हाथों को मिक्सिंग के लिए यूज़ करेंगे। तो अब मैं इसको हाथों से मिक्स कर लेती हूँ, इससे सारे मसाले हमारी वेजीज़ में अच्छी तरीके से लग जाएंगे। फ्रेंड्स, मैंने इसमें एक चम्मच सिरके का भी डाला था, वो मैं बोलना भूल गई थी। एक चम्मच सिरका आप इसमें ज़रूर डालिएगा। और अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। सारे मसाले हमारी वेजीज़ में अच्छी तरीके से लग चुके हैं। इस अचार को हम दो हफ्ते के लिए स्टोर करके रख सकते हैं एयर टाइट कंटेनर में। तो हमारा ये instant achar बनकर तैयार है। बहुत ही टेस्टी और बहुत ही अच्छा बनता है। आप ये रेसिपी अपने घर में ज़रूर ट्राई करना। आप इसे पराठे के साथ सर्व करके रख सकते हैं।
अचार को यहाँ पे मैंने कंटेनर में निकाल लिया है। आप चाहे तो आप इसे इसी तरह भी सर्व कर सकते हैं।
सो फ्रेंड्स, हमारा ये instant achar बनकर तैयार है। क्योंकि ये सारी सब्जी एकदम सीजनल है तो आप इसको आराम से मार्केट में मिल सकती है और आराम से इसको बना भी सकते हैं। इस अचार को आप एयरटाइट कंटेनर में स्टोर करके एक या दो हफ्ते तक आराम से चला सकते हैं। पराठों के साथ इस अचार को जरूर एंजॉय कीजिएगा। आज की रेसिपी अच्छी लगी तो इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाइए ताकि आपको मिले मेरी वीडियो सबसे पहले। बाय, वापस मिलूंगी एक और नई रेसिपी के साथ।